जब भी दोस्तो यार जादूई दुनिया का नाम आता है तो सबसे पहले यार हरी पॉर्टर मूवी को याद किया जाता है और आज भी यार ये उस चरण पे है जहां लोग इसके बहुत बड़े फैन है तो दोस्तो खुशकबरी ये है कि यार टीवी सिरीज बन सकती है हरी और इसकी हम पूरी डिटेल्स जानेंगे दोस्तो तो वीडियो शुरुवात करने इस पहले एक छोड़ी सी रिक्वेश्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजाओ बैल एकन दबा दीजी तो वीडियो शुरुवात करते हैं तो जैसे कि दोस्तो आप जानते हो कि हरी पॉर्टर का आखरी पार्ट 2011 में रिलीस किया गया उसके बाद यार जीके रूलिंग ने जो किताब लिगी थी फैंटास्टिक बिस उसको यार रिलीस किया गया 2016 में 2018 में और ठर्ट पार्ट आने वाला है 2022 में दोस्तो तो यार ये तो काम चली रहा है लेकिन जहां तक बात करी हरी पॉर्टर टीवी सीरीज के बारे में तो डेवलेप्मेंट यार बहुत तीजी से चल रहा है इनमें एक नाम जोड़ना बहुत ज़रूरी होता है जो नाम है यार जेके रोलिंग का जेके रोलिंग इस टीवी सीरीज के लिए इस प्रोजेक्ट के लिए यार बिल्कुल भी मान नहीं रही थी बहुत मिन्नोतों के बाद यार उनको मना लिया गया और फाइनली एजवी यार बहुत ज़रूरी होती है वो किस बेजट में होगी क्या हैरी पॉर्टर के आगी की कहानी होगी या वही या कोई और स्टोरी यार जेके रोलिंग द्वारा लिखी जाएगी इतनी बड़ी प्रोसेस दोस्तों उनमें यार बहुत टाइम लगने वाला है और ये बाते है हरी पॉर्टर फैन्स के लिए यार बहुत बूरी खबर हो सकती है लेकिन खुशी की बात यह है कि HBO Max द्वारा यार टीवी सिरीज को लांच किया जाएगा वो कब आएगी इसका तो मैं बोल नहीं सकता अभी फिलाल के लिए दोस्तों ऐसी कोई भी निउस नहीं आई है कि य यही कह सकता हूँ कि यार हम लोगो TV सिरीज लग भग 2 साल लग सकते हैं अभी फिलाल काम चालू हुआ है तो यार प्रोग्रेस में बहुत टाइम लग सकता है तो 2 साल मैग्ज में हम 2 साल उसके बाद यार टीवी सिरीज आ सकती है तो ये इनफॉर्मेशन आपको कैसे लिग या आप कमेंट में लिखे बता सकते हो यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और बैल एकर दबा दीजे वन लाइक वन सब्सक्राइबर और हम को मिलता है यार मोटिवेशन तो आप समझ सकते हैं दोस्तों कि ये ख़बरे हमारे लिए कितने इंपोर्टेंट रखती है हम आपके लिए ऐसी न्यूज आगे लाते रहेंगे तुछ सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलना और लाइक की बटन जरूर ठुक देना मिलते हैं अगले वीडियो में बाबाई